Hello friends, welcome to modern classes. दोस्तों, हम लोग सेशन के अंतर्गत पढ़ रहे हैं SSC GD 2022 के प्रमुख reasoning के क्वेश्चंस को पढ़ रहे हैं, जो पिछला बार एग्जाम में आया हुआ है, जो पिछला बार सेम पैटर्न जो रहा एग्जाम का, उन्हीं के आधारित पर हम क्वेश्चन लेकर आए हैं, जो बेहद ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आइए दोस्तों, हम लोग देर न करते हुए इस सेशन की शुरुआत करते हैं। दोस्तों देखिए, पहला क्वेश्चन है, पहला कहा है कि उपयुक्त छवि में त्रिभुजों की संख्या क्या होगा। ये आकृति दिए हैं, इनमें त्रिभुज की संख्या को काउंट करके बनाना है। ऐसे क्वेश्चन को बनाने के लिए आप पहले नंबरिंग कर लीजिए, one two three four five six seven eight, अर्थात एक एक करके लिखेंगे, एक एक ब्लॉक देखेंगे, एक एक ब्लॉक में एक एक त्रिभुज का निर्माण हो रहा है कि नहीं। देखिए, अर्थात एक एक ब्लॉक में एक एक त्रिभुज के इस प्रकार से आठ त्रिभुज का निर्माण हुआ। अगर हम दो दो को दो दो नंबर को मिलाकर बनाएंगे तो देखिए एक त्रिभुज का भी ना, एक और दो को लेंगे तो देखिए एक त्रिभुज बन रहा है ना। इसी प्रकार दो संख्याओं को लेंगे तो कितने त्रिभुज बनेंगे, जैसे एक दो बना, फिर आपका बना तीन चार, फिर आपका, अ, चार पाँच ये भी बना, फिर देखिए, अ, छः सात, छः सात, फिर देखिए सात आठ, सात आठ, इस प्रकार के देखिए इससे पांच त्रिभुज बने ना। इसी प्रकार के तीन अंकों को मिला के एक त्रिभुज बन रहा है। देखिए, अ, अ, चार पाँच छः, चार पाँच छः, एक त्रिभुज बना ना। देखिए चार पाँच छः बना एक, देखिए छः सात दो, तो सॉरी सात दो तीन, सात दो और तीन बने। इस प-, फिर एक बार देखिए और कौन से बन रहे हैं, अ- अगर देखेंगे तो दोस्तों बन रहा है तीन चार पाँच, ये भी बन रहे हैं ना, तीन चार पाँच, एक ये भी त्रिभुज बने। इसके बाद देखिए छः सात दो, ये भी बन जाएंगे, छः सात दो। इस प्रकार से कहेंगे तो चार त्रिभुज का निर्माण हुआ। और सबको काउंट करेंगे दोस्तों, सबको काउंट करके देखिएगा तो सबको काउंट करिएगा, देखिए पाँच चार नौ आठ सत्रह, कह सकते हैं इसमें को-, टोटल सत्तर त्रिभुज का निर्माण हो सकता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों। देखिए ये आकृति वाला क्वेश्चन है, बोला है कि ये जो आकृति है ना, इन आकृतियों में किसमें छुपा हुआ ये आकृति है, आपको ये बताना है। तो आप देख सकते हैं इस वाले आकृति को कौन सा फॉलो कर रहा है, तो आप इसमें अगर लेंगे दोस्तों, देखिए इस प्रकार से ये बन रहा है, यहाँ पर बन रहा है ना, ऐसे है। तो ये बी वाला आकृति में आपको साफ साफ दिखाई दे रहे हैं। बी वाला किस में है, तो ऑप्शन नंबर बी में है, आपको ये ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ये कोई क्वेश्चन बोला है कि कौन सा विकल्प चित्र प्रश्न चित्र के साथ निकटतम समानता रखता है, अर्थात इस प्रकार के आकृति को इन चार में से कौन सा समानता रखता है, ये आपको बताना है। अगर पहला को देखेंगे दोस्तों तो ये आपका जो स्टार है एक आपको आ, वर्ग के अंदर है, लेकिन यहाँ वर्ग तो गायब कर दिया, इस आधार पर ये नहीं होगा। दूसरे को देखते हैं, ये जो आपका स्टार एक वर्ग के अंदर है और बाहर आपका पंचभुज है, तो अर्थात कहीं ना कहीं ये आपका हो सकता है, है ना। तो आपका इस आधार पर ऑप्शन में ए राइट होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। दोस्तों ये क्लॉक का क्वेश्चन है, घड़ी का क्वेश्चन है। कहा है कि दोपहर के तीन बज के सैंतालीस मिनट पर घंटे की सुई और मिनट के सुई के बीच कितने डिग्री का कोण बनेगा, ये आपको बताना है। दोस्तों इस क्वेश्चन को बनाने के लिए एक सूत्र होता है, आपको हम बता भी चुके हैं, ये होता है साठ गुणे एच माइनस ग्यारह गुणे आपका मिनट अपॉन में टू। आपको घंटा घंटा के समय और मिनट मिनट के साथ गुणा करना हो। देखिए इसको हम बनाते हैं साठ सॉरी साठ मल्टीप्लाई एच कितना है घंटा में तीन है, माइनस ग्यारह गुणे कितना मिनट है सैंतालीस मिनट बटा के टू। हम ऐसे करेंगे, इसको करते हैं आगे, इसको करेंगे तो आपका अठारह साठ तिया एक सौ अस्सी है ना, माइनस इसको मल्टीप्लाई करिएगा, देखिए सैंतालीस हो गया, सात चार सात चार ग्यारह चार एक पाँच, कितना हुआ पाँच सौ आपका सत्रह हुआ है ना, बटे में दो, घटा लीजिए, घटाएंगे तो आप घटा सकते हैं पाँच सौ सत्रह में से एक सौ अस्सी घटाएंगे, सात होगा, तीन होगा, ये आपका चार होगा, सॉरी तीन होगा, है ना, घटेगा तो, तो मिला हमको क्या, माइनस से आपको कोई मतलब नहीं है, तीन सौ सैंतीस बटा के दो। अब आप भाग सीधा दीजिए तो आप कटेगा एक बार में दो छः बारह, दो आठ सोलह, फिर दो पाँच दस, आपको इतना बार में कटेगा एक सौ अड़सठ पॉइंट पाँच, जो आपका ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। ये कैलकुलेशन आप खुद कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लेती है दोस्तों, ये कथन और निष्कर्ष का क्वेश्चन है। इस प्रकार के क्वेश्चन आपको इस बार जो पेपर हुआ है रेलवे का उसमें देखने को मिला है, तो हो सकता है इस बार SSC GD में भी इस प्रकार के क्वेश्चन है। तो चलिए हम लोग इसको करते हैं। देखिए ये दिया गया आपका कथन है, एफ जो है छोटा और बराबर है एच से, और एच जो है छोटा है जे से, लेकिन जे बड़ा और बराबर है वी से, वी बड़ा है ई से। चलिए हम लोग इसको करते हैं। पहला निष्कर्ष का है कि एच आपका छोटा है वी से, ये वी यहाँ है और एच यहाँ है। दोस्तों यहाँ पर एच जो है छोटा है जे से, लेकिन ये कोई जरूरी नहीं कि एच आपका वी से भी छोटा है, तो इस प्रकार से इसको हम लोग नहीं लेंगे। दूसरा है जे आपका छोटा है ई से, जे दोस्तों अगर देखा जाए तो इन सब में बड़ा है, क्योंकि एच से भी बड़ा है और वी से भी बड़ा है, अर्थात जे सबसे बड़ा है, तो जे सबसे बड़ा है तो छोटा होने का सवाल ही नहीं होता है, है ना। तो ये भी आपका निष्कर्ष गलत है। तीसरा देखते हैं, एफ जो है छोटा है ई से, दोस्तों एफ यहाँ है और ई यहाँ है, है ना। तो एफ जो है एच है से छोटा है और जो है एच आपका छोटा है जे से, और जे है तो सबसे बड़ा है, जे बड़ा है बराबर है वी से, वी दोस्तों बड़ा है ई से, अर्थात ई कहीं ना कहीं और एफ का रिलेशन क्लियर नहीं कर रहा है कि कितने हो सकते हैं, छोटा हो सकता है कि बड़ा हो सकता है। इस आधार पर हम इसको भी नहीं लेंगे। देखिए कथन और निष्कर्ष में दोस्तों जब तक हंड्रेड परसेंट क्लियर ना हो जाए ये छोटा है या बड़ा है, तब तक हम लोग इस, इस निष्कर्ष को नहीं मानेंगे। और इस आधार पर देखा जाए दोस्तों इनमें चारों में से कोई भी ऑप्शन आपका नहीं है, इसका इनमें से कोई ऑप्शन नहीं है, तो आप देख सकते हैं इसका ऑप्शन नंबर ई आप नया बना सकते हैं कि ना तो आपको वन, टू और थ्री इनमें से कोई नहीं हो सकता है। अगला लेते हैं, ये भी कथन का क्वेश्चन बोला है कि सभी कुत्ते बिल्लियाँ हैं, सभी जो कुत्ते हैं आपके क्या हैं, सभी कुत्ते क्या हैं आपकी बिल्लियाँ हैं। चलिए ये हो गया। फिर बोला कि कोई भी बिल्ली चूहा नहीं है, कोई भी बिल्ली चूहा, अर्थात चूहा का कंडीशन अलग है, है ना, कोई बिल्ली चूहा नहीं है। चलिए हम लोग पढ़ते हैं, सभी कुत्ते सॉरी सभी चूहे कुत्ते हैं, सभी चूहे कुत्ते हैं, ये आपका कहना उचित नहीं होगा क्योंकि हंड्रेड परसेंट क्लियर नहीं क्या है, तो ये आपका गलत होगा। फिर दूसरा बोला है कि कुछ कुत्ते चूहे हैं, कुछ कुत्ते चूहे, इनका भी डायरेक्ट रिलेशन नहीं बना है, इस आधार पर इसको भी हम लोग नहीं मानेंगे। इस आधार पर कह सकते हैं ना तो निष्कर्ष वन होगा और ना ही निष्कर्ष सी होगा, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, एक और दो दोनों निष्कर्ष नहीं हो सकते हैं। अगला लेते हैं सातवां क्वेश्चन, बोला है कि उस आकृति का चयन करें जो निम्नलिखित श्रेणियों के बीच में संबंध का सर्वोत्तम ढंग निरूपित करता है। देखिए त्रिभुज, चतुर्भुज और वर्ग दिया है। अगर हम देखेंगे आपका वर्ग इस प्रकार से होते हैं और आपका चतुर्भुज भी इस प्रकार के हो सकते हैं। ये दोनों कहीं ना कहीं एक दूसरे से मिल रहे हैं ना, एक दूसरे से मिल रहे हैं, लेकिन त्रिभुज बिल्कुल अलग है। तो इस आधार पर अगर देखा जाए तो ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, क्योंकि त्रिभुज और सॉरी चतुर्भुज और वर्ग एक दूसरे से मैच करने, एक दूसरे के अंदर हो सकते हैं और ये त्रिभुज अलग है। इस आधार पर ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। बोला है कि समीकरण को संतुलित करने के लिए रिक्त स्थानों में उचित चिन्ह प्लस माइनस भाग और गुणा को भरें। ये आपको ऑप्शन दिए चार ऑप्शन, इन्हीं चिन्ह को जिस क्रम से दिया है दोस्तों उसी क्रम में यहाँ रखना है और हमको बराबर हल करके जीरो आना चाहिए। चलिए हम लोग इसको बनाते हैं और देखते हैं क्या हो सकता है। पहला चिन्ह को रखते हैं, है ना, अठारह है और हमको प्लस रखना है। चलिए हम प्लस कर लिए तीन, इनके चिन्ह से कोई मतलब नहीं है, इस चिन्ह को हम लोग रखेंगे बारी बारी। फिर है माइनस है तो हमको दूसरा में क्या रखना है, भाग रखना है, तो हम भाग कर दिए सेवन। फिर हमको क्या है माइनस रखना है, तो अब माइनस हम पंद्रह कर दिए। फिर क्या है, फिर भाग है तो भाग माइनस नहीं रखेंगे, यहाँ पर भाग रखेंगे। अब इसको हम लोग हल करते हैं, पाँच तिहाई पंद्रह हो गया है ना।
इसके बाद क्वेश्चन करते हैं, अठारह तीन इक्कीस भागे सात माइनस तीन सती लिखे इक्कीस और तीन प्लस में और ये माइनस में कट कर क्या होंगे, जीरो। हम देख रहे हैं कि ऑप्शन ए वाला आपका राइट होगा। इन चिन्ह को इसमें रखेंगे तो इसको संतुलित कर देगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, ये ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है। बोला है कि अरुण का भाई आनंद है। चलिए हम उसको साथ साथ में बनाते हैं। अरुण का भाई, हम अरुण को ए आर से लेते हैं, इसका भाई क्या है, आनंद है, ए एन। भाई है दोनों एक दूसरे में, तो ये समान पीढ़ी के अंतर्गत आएंगे। बोला है कि अरुण कुमार का पुत्र है, अरुण का पिता कौन है, कुमार है, है ना। चलिए कुमार को क्यू से हम लोग दिखाते हैं, है ना। इसके बाद बोला कि कृष्णन कुमार के पिता है, कुमार के पिता कौन है, कृष्णन, के आर से दिखाते हैं। तो बोला है आनंद कृष्ण से कैसा संबंध है, बिल्कुल नॉर्मल क्वेश्चन दोस्तों। आनंद जो है कृष्ण से कैसा संबंध रखेगा, आनंद इसका दादा होना, क्योंकि आनंद और अरुण भाई हैं, इसके दोनों के पिता कौन है, कुमार है, और उनके पिता का पिता इनका क्या होगा, दादा लेंगे ना, तो कुमार कृष्णा और कुमार आनंद के बीच में पोता सुपुत्र का नाता होगा, है ना, सुपुत्र का नाता, इसको पोता भी कह सकते हैं। इस आधार पर ऑप्शन नंबर सी आपका राइट होगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, ये अंतिम क्वेश्चन है। बोला है कि कौन सा विकल्प नीचे दिए गए संबंधों को सही तरीके से पूर्ण करेगा, ये आपको बताना है। आप खुद माइंड से सोचिए ये किस प्रकार से इनमें रिलेशन बनाया है। चलिए हम लोग बनाने का प्रयास करते हैं। अगर इसको देखेंगे दोस्तों तो शुरुआत और लास्ट वाला की संख्या को गुणा किया है, आठ गुणे तीन क्या होगा, अड़तीस लिखे चौबीस। फिर क्या किया है, इन दोनों को चार और दो को आपस में जोड़ भी दिया है, चार दो छः होगा। इस प्रकार से हमको बीच वाला संख्या मिल गया। इसी प्रकार इसको देखते हैं, ये क्या है, <clears throat> तीन गुणे सात सती लिखे इक्कीस, और फिर इनको जोड़ा है, है ना, इनको जोड़ा है दो एक तीन, अर्थात फिर हमको दो सौ तेरह मिल गए। ये भी इसी प्रकार से सेम इसको भी करेंगे हम लोग, पाँच मल्टीप्लाई तीन, पाँच तीन पंद्रह, फिर इनको एक साथ जोड़ेंगे, है ना, जोड़ेंगे तो हमको छः अर्थात एक सौ छप्पन। इसमें क्या भरेंगे, एक सौ छप्पन भरेंगे, ऑप्शन में ए आपका राइट होगा। तो दोस्तों हम आशा करेंगे कि जो भी हम क्वेश्चन लिए हैं आपको बताने का प्रयास किए हैं, आपको अच्छे प्रकार से समझ में आए होंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।